नमस्ते, मैं हूँ doctor Priyanka Lathkar, homeopathy consultant from Hyderabad. आज हम एक जोड़ों के प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस करेंगे। इसका नाम है rheumatoid arthritis. अब ये rheumatoid arthritis क्या होता है, क्यों होता है, इसके सिम्टम्स क्या है, इसमें इन्वेस्टिगेशंस क्या-क्या लगते हैं, इसका treatment और इसके लिए homeopathy क्या काम करती है, तो ये आसान भाषा में करने की मैंने पूरी कोशिश की है। ज़रूर आखिर तक देखिए। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो अभी सब्सक्राइब बटन प्रेस कीजिए, क्योंकि health और homeopathy रिलेटेड जो जानकारी है वो आसान भाषा में मिलेगी आपको इसी चैनल पे। सो देखते हैं what is rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis ये एक जोड़ों का प्रॉब्लम है जो यूजुअली मोस्टली फीमेल्स में देखा जाता है। इसका एज लिमिट रहता है, जैसे थर्टी की एज से लेके साठ की उम्र तक आपको कभी भी देखने को मिल सकता है। इसमें यूजुअली छोटे जो joints होते हैं वो अफेक्टेड रहते हैं। ये छोटे joints में स्वेलिंग आती है, दर्द होता है, सुबह उठने के बाद इसमें स्टिफनेस होता है। अब ये होता क्यों है? सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि rheumatoid arthritis एक autoimmune problem है। ऑटो इम्यून का मतलब होता है कि आपकी जो बॉडी की ताकत होती है या फिर इम्यूनिटी होती है वो आपकी बॉडी के अगेंस्ट काम करना शुरू करती है। उसको लगता है कि जो प्रक्रिया चल रही है ये हमारे अच्छे के लिए नहीं है, तो जो करना चाहिए उसके जगह पे उल्टा कुछ करना शुरू कर देती है। तो ये जॉइंट को कवर करने वाली जो शीट होती है छोटे joints में, तो यहाँ पे स्वेलिंग क्रिएट करती है, यहाँ पे अटैक करती है और यहाँ इसलिए ये छोटे joints अफेक्टेड हो जाते हैं। इसमें स्वेलिंग आ जाती है, स्टिफनेस आ जाता है, कभी-कभी हाथ लगाओ तो ये गर्म लगता है। अब ऐसे काफ़ी सारे फैक्टर्स होते हैं जो इसको ट्रिगर कर सकते हैं। एक तो हेरिडेटरी जेनेटिक ये प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे हमने देखा फीमेल्स में ये प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा होती है। तीसरा जो पोल्यूटेंट्स होते हैं, जैसे स्मोकिंग होता है या फिर ऐसी सारी चीज़ें जो health को हार्म कर सकती है, ये सारी चीज़ें अगर आप क्रॉनिकली ले रहे हो तो आपकी इम्यूनिटी ये प्रॉब्लम से फाइट कर करके थक जाती है और कभी-कभी ये जो जीन होती है rheumatoid arthritis की उसको ट्रिगर कर देती है, इसलिए ये सारे सिम्टम्स बढ़ना शुरू हो जाते हैं। बहुत बार बहुत स्ट्रेसफुल अगर किसी की लाइफ होती है, प्रोफेशनल, पर्सनल लाइफ या फिर पर्सनालिटी ही उनकी वैसी होती है, तो कहीं ना कहीं एक्सटर्नली ये चीज़ बाहर अपने को देखने को मिलती है, क्योंकि माइंड में एक स्ट्रेस वो कैरी नहीं कर पाता है, तो फिर वो फिजिकल लेवल पे उसको भेज देता है। अब ये जो प्रॉब्लम होती है वो शुरू तो धीरे-धीरे होती है, स्मॉल joints में देखना शुरू हो जाता है। यहाँ पे आपको स्वेलिंग आ जाती है, हाथ लगाओ तो थोड़ा टेम्परेचर थोड़ा वार्म लगता है, सुबह उठने के बाद आपकी ये जो रेंज ऑफ मोशन होता है ये खुलता नहीं है, तो आपको धीरे-धीरे करके ये इसको खोलना पड़ता है। इसमें बहुत ज़्यादा स्टिफनेस हो जाती है। कभी-कभी जब इसको आप इग्नोर करते हैं तो ये आ, बाकी joints में चला जाता है, जैसे नी में आता है, शोल्डर्स में आता है, एल्बो में आता है।
और बहुत बार क्योंकि ये autoimmune प्रॉब्लम है तो ऑटो इम्यून के रिलेटेड जो जो अलग प्रॉब्लम्स होती है वो इसके साथ देखी जाती है। अब बहुत बार थायराइड की प्रॉब्लम्स भी इसमें होती है, कभी-कभी डायबिटीज़ आपको देखने को मिलता है। तो ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जो rheumatoid arthritis के साथ आपकी बॉडी में चलती है। अब इसका डायग्नोसिस कैसे होता है? अब डायग्नोसिस एक तो फिजिकली हमें देखने को मिलता है कि आपके छोटे joints में स्वेलिंग आ गई है, या फिर उसके अलावा हम लोग एक्सरेज करते हैं, या फिर ऐसे कुछ कुछ टेस्ट होते हैं, जैसे आपने सुना होगा सुना होगा rheumatoid arthritis factor, R A factor जिसको कहा जाता है, ये वाला चेक किया जाता है, crp होता है, और ऐसे बहुत सारे हैं जो यहाँ पे हम लोग मेंशन करेंगे, वो सारे टेस्ट करवाए जाते हैं just to find out diagnose diagnosis के लिए कि आपको rheumatoid arthritis की प्रॉब्लम। अब क्योंकि rheumatoid arthritis ये autoimmune प्रॉब्लम है, इसीलिए आप कन्वेंशनल treatment में जाओ तो वहाँ पे आपको दवाई दी जाती है कि ये प्रॉब्लम या फिर ये प्रॉब्लम जो डिसीज़ कंडीशन आपकी बॉडी में है वो और ना बढ़े, तो उसको कंट्रोल रखने के लिए मेडिसिन दिए जाते हैं ताकि वो पेन के ऊपर, स्टिफनेस के ऊपर, स्वेलिंग के ऊपर काम करे। अब homeopathy के लिए अगर हम लोग देखें तो homeopathy works on the immunity, works on the life और द पर्सन, क्यों हो रहा है इसका कॉज फाइंड आउट करके हम लोग आपको treatment देते हैं। तो इसीलिए autoimmune प्रॉब्लम के लिए homeopathy बहुत अच्छी काम करती है। अब homeopathy rheumatoid arthritis के लिए क्या कर सकती है? homeopathy बहुत अच्छा काम करती है क्योंकि homeopathy बेसिकली आपकी एनर्जी के ऊपर या फिर इम्यूनिटी के ऊपर ही काम करती है। तो इसलिए जो ये autoimmune की प्रॉब्लम चल रही है, जो उल्टी दिशा में चलती है, उसके लिए homeopathy परफेक्ट काम करता है। homeopathy ना सिर्फ फिजिकल कंप्लेंट्स को ठीक करता है, बट ये इसका रूट पे जाके आप जो इंसान है, जो इंसान इस प्रॉब्लम से जूझ रहा है, उसकी पर्सनालिटी देख के कॉन्स्टिट्यूशनल treatment दी जाती है। अब homeopathy अच्छा काम करेगी ही करेगी, बट अगर आप ऑनलाइन जाके rheumatoid arthritis के लिए जो होम्योपैथिक treatment है वो अगर लोगे तो वो परफेक्ट काम नहीं करेगी, वो सिर्फ टेम्पररी काम करेगी। बट आपके प्रॉब्लम के लिए आपको अगर रूट से उसको ठीक करना है तो प्रॉपर होम्योपैथिक कंसल्टेंट प्रैक्टिशनर जो है उसके पास जाएंगे आप, प्रॉपर केस लेंगे तो फिर आपका ये प्रॉब्लम पूरी तरीके से ठीक हो सकता है। ये थी जानकारी rheumatoid arthritis के बारे में। I hope आपको अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो डेफिनेटली लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और जितना हो सके आपके दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आसान भाषा में homeopathy और health रिलेटेड जो जानकारी होगी वो सिर्फ इसी चैनल पे होगी, इसीलिए सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। So take care, stay healthy, stay fit with doctor Priyanka Lathkar.